अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं मिशा, welcome to gardening zone. आज हम लगा रहे हैं lettuce यानी salad Patta को किस तरह से हम बीज से उगा सकते हैं। ग्रीन कलर की lettuce उगाने के लिए कौन सी सॉइल इस्तेमाल करनी चाहिए, salad Patta को उगाने के लिए कौन सा मौसम बेस्ट है, ये सब शेयर करूंगी आज की वीडियो में। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के नोटिफिकेशन को प्रेस कर लें, वीडियो को फ्रेंड और फैमिली के साथ लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। lettuce ग्रो करने के लिए मैंने एक चार बाय चार इंच का प्लास्टिक का पॉट लिया है जिसमें कुछ होल्स हैं। आप कोई सा भी पॉट इस्तेमाल कर सकते हैं। होल्स को कवर करने के लिए मैंने इस तरह के कुछ पत्थर लिए हैं। आप इसकी जगह पर ब्रिक्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सॉइल मिक्स बाहर ना निकले और ड्रेनेज भी अच्छे से हो सके। पॉट को साइड पे रख देते हैं। अब पॉटिंग मिक्स तैयार कर लेते हैं। मैंने एक बॉल लिया है, आप कोई सा भी बर्तन इस्तेमाल कर सकते हैं। अब दो कप भर कर गार्डन सॉइल, ये वही मिट्टी है जो हमारे प्लॉट में या गार्डन में होती है। हम भुरभुरी मिट्टी बनाएंगे ताकि हमारी जो lettuce है वो अच्छे से ग्रो हो सके। हाफ कप काउ डंग, काउ डंग की जगह पर आप पत्तों की खाद का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हाफ कप सैंड, ये कंस्ट्रक्शन वाली सैंड है। अब वन टीस्पून हल्दी पाउडर, हल्दी से पौधों में फंगस नहीं लगती। आप इसकी जगह पर नीम केक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब सारी पॉटिंग मिक्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अब जो हमने पॉट तैयार किया था उसमें हम अपने जो पॉटिंग मिक्स है इसको भर लेते हैं। पॉट को हमने ऊपर से एक इंच तक खाली रखना है। पॉट को मैंने ऊपर से फिल कर लिया है। अब मेरे पास ये ग्रीन कलर की lettuce के seeds का पैकेट है। seeds को बाहर निकाल लेते हैं। lettuce के seeds इस तरह के बिल्कुल बारीक बारीक से होते हैं। अब बीस से पंद्रह सीड को हम पॉट के ऊपर स्प्रिंकल कर देते हैं। salad Patta के seeds बहुत ही छोटे और बारीक होते हैं, इस वजह से हम काफ़ी सारे एक ही पॉट में सीड डालेंगे। seeds को कवर करने के लिए मैं यहाँ पर रेत का इस्तेमाल कर रही हूँ। बारीक सी एक लेयर लगा देनी है। आप यहाँ पर मिट्टी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। रेत में से भी इजीली पौधे बाहर निकल आएंगे। अब पानी का स्प्रे कर देते हैं। सीडलिंग पर ज़्यादा पानी नहीं डालना चाहिए, स्प्रे की मदद से ही डालना चाहिए ताकि हमारे seeds हैं वो अपनी जगह से ना हिलें। अब मैं अपनी सीडलिंग को बिल्कुल शेड में रख दूंगी, जहाँ पर इस पर धूप भी ना पड़े। तो फ्रेंड्स, पंद्रह दिन हो चुके हैं। अप्रैल के मंथ में मैंने ये सीडलिंग ग्रो की है। पंद्रह दिन बाद ही हमारी ग्रीन lettuce के पौधे काफ़ी सारे निकल आए हैं। अब हम इन पौधों को बड़े पॉट में ट्रांसप्लांट भी कर सकते हैं। बड़ी lettuce को उगाने के लिए आठ से दस इंच तक का पॉट काफ़ी होता है। ग्रीन lettuce को उगाने के लिए बेस्ट मौसम फरवरी से अप्रैल तक का है। सितंबर से नवंबर तक आप भी अप्रैल के मंथ में सीडलिंग को ग्रो कर सकते हैं। ये बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है। वही salad Patta है जो हम अपने सैलड में इस्तेमाल करते हैं। गर्मी के मौसम में salad Patta को शेड में रखना पड़ता है। गर्मी के मौसम में lettuce के जो पत्ते हैं वो बर्न हो जाते हैं, इसलिए इस पौधे को शेड में रखना चाहिए। वैसे तो salad Patta को पाँच से छः घंटे की धूप सुबह की ज़रूर मिलनी चाहिए। सर्दी के मौसम में ही पाँच से छः घंटे की धूप में salad Patta को रख सकते हैं। salad Patta ट्रॉपिकल एरिया में बहुत ही इजी टू ग्रो हो जाता है। इस तरह lettuce का पौधा गर्मी के मौसम में भी बहुत अच्छे से ग्रो होता है। तो फ्रेंड्स, आप भी salad Patta को ज़रूर अपने घर में उगाएं। जल्दी से सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन के नोटिफिकेशन को प्रेस कर लें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए पौधे के साथ। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।